क्या आप जानते हैं कि जॉब्स ड्रिवन फेडरल बजट के हिस्से के रूप में ऑस्ट्रेलिया कोरोना वायरस के दौरान देश में इंटरनेशनल टैलेंट को आकर्षित करने को सोच रहा है? विदेशी कंपनियों और अन्य देशों की एक्सपर्टीज को अट्रैक्ट करने के लिए आधे बिलियन डॉलर के प्रोग्राम के साथ ऑस्ट्रेलिया कोविड 19 के अपने मैनेजमेंट पर कैपिटलाइज करने का लक्ष्य रखेगा। पूरी खबर जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की तरफ से हमारे इमिग्रेशन इन्फॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। ट्रेजरर जोश फ्राइडनबर्ग ने पैकेज के बारे में बताते हुए कहा कि जो आज का फेडरल बजट है, वो बजट चार साल पहले 550 मिलियन डॉलर का होता था। नई पॉलिसीज में रेड टेप को कम करना और एम्प्लॉय स्टॉक ओनरशिप प्लान्स के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए टैक्स लॉज में सुधार करना शामिल है और सरकार का दावा है कि नए व्यवसायों के लिए टैलेंटेड एम्प्लॉयज़ को भर्ती करने और बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है। पर्सन टैक्स रेजिडेंसी लॉज को स्ट्रीमलाइन किया जाएगा और Australian tax office international investors को टैक्स एडवाइस में तेजी लाने के लिए एक कंसीयर्ज सेवा दी जाएगी। मिस्टर फ्राइडनबर्ग ने कहा, हमें इस अवसर को पकड़ लेना चाहिए और इस संकट के लिए अपने हेल्थ और इकोनॉमिक रिस्पॉन्स के बल पर कैपिटलाइज करना चाहिए। जब तक दूसरे देश वायरस को नियंत्रित करने और टैक्सेस को बढ़ाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, हमारा ध्यान हमारी रिकवरी में तेजी लाने और ऑस्ट्रेलिया के लिए बेहतर भविष्य का निर्माण करने में हमारी मदद करने के लिए सबसे अच्छे और प्रतिभाशाली टैलेंट को अपनी तरफ आकर्षित करने पर है। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने अनाउंसमेंट की कि 2022 तक इंटरनेशनल बॉर्डर नियंत्रण को बनाए रखा जाएगा। क्या है कोविड रिकवरी के उद्देश्य से बड़ा खर्च करने वाला बजट? हालांकि ऑस्ट्रेलिया कोविड 19 से बहुत तेजी से उबर रहा है, मिस्टर फ्राइडनबर्ग ने अपेक्षा की कि इकोनॉमिक रिकवरी को सुरक्षित करने के लिए अभी भी बहुत ज़्यादा काम करने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि वो कोalition के ट्रेडिशनल फोकस से डेट और डेफिसिट से दूर चला गया है और बेरोजगारी दर को प्री पैंडेमिक के स्तर तक ले जाने के उद्देश्य से अरबों डॉलर खर्च किए हैं। जॉब ट्रेनर प्रोग्राम को अगले 12 महीनों तक एक्सटेंड करने की उम्मीद है, जो हजारों लोगों को मुफ्त या कम शुल्क कोर्सेज देते हैं ताकि वे एजड केयर, इट और चाइल्ड केयर जैसे एरियाज में काम कर सकें। हालांकि जॉब मेकर रिक्रूटिंग क्रेडिट पिछले साल के बजट का एक सेंटरपीस है जो सरकार द्वारा वादा की गई नौकरियों का केवल एक अंश प्रदान करने के बाद चॉपिंग ब्लॉक पर है। हर स्टेट और टेरिटरी में सड़क, रेल और फ्रेट प्रोजेक्ट्स पर लोकल जॉब्स के बनने की उम्मीद के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए 10 साल में 10 बिलियन डॉलर से अधिक की भी अनाउंसमेंट की गई है। एक टैक्स की छूट को लो और मिडिल इनकम टैक्स ऑफसेट के रूप में जाना जाता है, जिसे अगले 12 महीनों के लिए बढ़ाया जाएगा, जबकि सिंगल पेरेंट्स को घर खरीदने के लिए ज़्यादा सरकारी सहायता दी जाएगी। एजड केयर रिस्पॉन्स के लिए बजट क्या है? ट्रेजरर बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म खर्च उपायों में ताला लगाने से बचना चाहता है। हालांकि कई ऐसे एरियाज हैं जहां फंडिंग में काफ़ी बढ़ोतरी की उम्मीद है।
एजड केयर उनमें से एक है। सरकार ने सेक्टर में डैमिंग रॉयल कमीशन के जवाब में केवल एक जनरेशन की इन्वेस्टमेंट के लिए वादा किया है। अगले चार सालों में 10 बिलियन डॉलर से अधिक खर्च किए जाने की उम्मीद है। हालाँकि कई एडवोकेट्स का कहना है कि जो आवश्यक है वो कम हो जाएगा। चाइल्ड केयर भी फोकस में है। सरकार ने पहले से ही हायर इनकम वाले लोगों के लिए सब्सिडी कैप हटाने और देखभाल में दो या ज़्यादा बच्चों वाले परिवारों के लिए सब्सिडी कम करने के लिए एक दशमलव सात बिलियन डॉलर के चाइल्ड केयर पैकेज की घोषणा की है। बजट अनुमानों के अनुसार नेशनल डिसेबिलिटी इंश्योरेंस स्कीम को तीन सालों में मेडिकेयर से ज़्यादा लागत आएगी। इसकी लॉन्ग टर्म वेरिएबिलिटी के बारे में विवाद को बढ़ावा मिलेगा। हालाँकि, मिस्टर फ्राइडनबर्ग ने कहा कि सरकार पॉलिसी के लिए कम्प्लीटली कमिटेड थी। बजट में लेबर द्वारा सरकार के लिए स्ट्रेस टेस्ट करार दिया गया था, जिन्होंने कहा कि कोalition के पास ऑस्ट्रेलिया के इकोनॉमिक रिकवरी के लिए एक कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रैटेजी की कमी थी। सोमवार को विपक्ष के लीडर एंथनी एल्बनीज ने बजट की तुलना डिस्प्ले पॉकेट से की। एक बजट जो बहुत आकर्षक दिखता है, लेकिन जब आप इसे घर ले जाते हैं तो केवल कुछ दिन या कुछ सप्ताह तक रहता है। फैक्ट यह है कि इस सरकार से एक ट्रिलियन डॉलर्स के डेट के अलावा कोई लास्टिंग लेगेसी नहीं है।
हमें उम्मीद है कि आपको हिंदी भाषा में इमिग्रेशन रिलेटेड सही जानकारी पहुंचाने की हमारी यह कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट्स में अपने सजेशंस और फीडबैक जरूर दें। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को अभी दबा दीजिए। अपना कीमती समय देने के लिए एक बार फिर से धन्यवाद। एक अन्य वीडियो के साथ जल्दी ही आपसे दोबारा मुलाकात होगी।